Yes, very cheerful morning to all of you. आज हम CREATE CONVERSATION में ही आगे बढ़ेंगे और उस टॉपिक को लेंगे जो हम अक्सर बात करते हैं ट्रैवलिंग के बारे में, कि क्या आपको ट्रैवलिंग पसंद है? Do you like travelling? हाँ, मुझे ट्रैवलिंग पसंद है। Yes I like travelling. यहाँ आपको यस बोलना ही है, तभी हम आगे बात कर पाएंगे। तो क्वेश्चन है कि क्या आप ट्रैवलिंग पसंद करते हैं? Do you like travelling? Answer है कि हाँ, मुझे मुझे ट्रैवलिंग पसंद है। तो यस I like travelling. अब ट्रैवलिंग के बारे में जब भी हम पूछते हैं तो ये ज़रूर पूछते हैं कि आपने आज तक कितने प्लेसेस विजिट किए हैं। तो आज तक के लिए हम सो फार का प्रयोग करते हैं। तो which places have you visited so far? तो आप कई बताते हैं कि मैंने ये ये जगह विजिट किया है। तो I have visited many places like Goa, Mumbai, Agra etcetera. आप कोई भी अपने बोल सकते हैं कि I have visited many places like Mussoorie, Haridwar, Dehradun etcetera, जो भी आपको लगे आप अपना CONVERSATION खुद बनाना। तो उसके बाद हम पूछ लेते हैं कि आपको कौन सा स्थान जो है सबसे ज़्यादा अच्छा लगा। तो which place did you like the most? The most का मतलब सबसे ज़्यादा जब आप कहते हैं, तो क्वेश्चन मार्क वाली बात है, तो आपने इसमें डिड, आपने सीखा ही था कि हम पास्ट की बात करते हैं तो डिड लगाते हैं। कौन से स्थान के लिए which place लगाते हैं, तो which place did you like the most, इसमें आप सेंस को समझते जाएंगे। तो जो आपको सबसे ज़्यादा अच्छा लगा तो वो उसके लिए आप बोलेंगे, डिड में क्वेश्चन था तो आंसर आप सेकंड फॉर्म में देंगे, तो I liked Goa the most. ऐसे आप कुछ और बोल सकते हैं, I like Chandigarh the most. ऐसे ही जैसे आप नेक्स्ट क्वेश्चन पूछेंगे कि आपने वहाँ कौन-कौन से स्थान देखे, कौन से स्थान, इसको कहते हैं which places. तो देखने को सी और पास्ट टेंस में है तो डिड का प्रयोग करेंगे। Which places did you see there? मैंने वहाँ बीचेस देखे, मैंने वहाँ चर्चेस देखी, मैंने वहाँ नेचुरल सीन्स देखे। तो पास्ट टेंस में हम सी का फिर आंसर सेकंड फॉर्म में देंगे, saw, I saw beaches, churches and natural scenes. आप किसी और शहर का करेंगे तो वहाँ का उसी मुताबिक आप वर्णन कर देंगे कि मुझे वहाँ ये ये चीज़ें देखने को मिली। तो अब आगे क्वेश्चन है कि आपको वहाँ कौन सा स्थान सबसे अच्छा लगा या कौन सी चीज़ सबसे अच्छी लगी। Which thing did you like the most? The most का मतलब होता है सबसे ज़्यादा, और लाइक आ गया तो आपको कौन सी जगह सबसे ज़्यादा या कौन सी चीज़ सबसे ज़्यादा पसंद आई। तो मुझे सबसे ज़्यादा वहाँ पर अच्छा लगा नेचुरल सीन्स देखकर, तो I like the natural scenes. ऐसे ही अगर आप आगरा की बात कर रहे होंगे तो कह सकते हैं I liked the Taj the most. तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन ये बन सकता है कि आपको वहाँ पर, अ, कौन सी चीज़ पसंद नहीं आई या कौन सा स्थान पसंद नहीं आया। तो कौन से के लिए वही विच का प्रयोग करना है, स्थान होगा तो प्लेस कहेंगे या, अ, चीज़ कहेंगे तो थिंग कहेंगे, और नेगेटिव है तो नॉट का प्रयोग हो जाएगा, और पास्ट टेंस में है तो डिड से होना ही है। तो which thing did you not like there? तो जो जो चीज़ पसंद नहीं आई आप उसका वर्णन कर सकते हैं कि मुझे ये चीज़ें वहाँ पसंद नहीं आई, और मुझे वहाँ सब कुछ अच्छा लगा तो आप कह सकते हैं I liked everything there.
तो उसके बाद है कि आप वहाँ पर कब गए थे, जैसे इसमें आपने गोवा का जिक्र किया है तो कब के लिए हम वैन का प्रयोग करते हैं। पास्ट टेंस में वही डिड का प्रयोग करते हैं, जाने को विजिट कह सकते हैं। तो when did you visit Goa, अब इसमें क्वेश्चन कोई और भी हो सकता है कि when did you visit Chandigarh, when did you visit Srinagar, when did you visit Agra, when did you visit Mussoorie. तो मैं वहाँ 2019 में गया, तो विजिट था, तो इसमें अब आंसर विजिटेड हो जाएगा, आई विजिटेड इन 2019। ऐसे आप कोई और आंसर दे सकते हैं, I visited during last summer vacation. तो आप वहाँ कहाँ रुके, कहाँ के लिए वेयर का प्रयोग करते हैं, रुकने के लिए स्टे का प्रयोग करते हैं। और पास्ट टेंस में जो भी पूछ रहे हैं तो डिड का करना ही है क्वेश्चन मार्क में। मतलब ये बातें हम इसलिए कह रहे हैं कि आपने जो जो टेंसेज में सीखा था वो तो आपको प्रयोग करना ही है, आपको सेंस समझ लेना, फिर अपने क्वेश्चंस खुद बनाने हैं। Where did you stay there, आप वहाँ कहाँ रुके। तो मैं वहाँ अंकल के घर रुका, मैं वहाँ होटल में रुका, मैं वहाँ इन में रुका। तो जो भी आप कहना चाहते हैं उसका आप आंसर दे सकते हैं। तो आप बोलेंगे I stayed in a hotel. और आपको बताया था कि दो चार पाँच दस दिन रहने के लिए स्टे का ही प्रयोग करते हैं। फिर है कि आप वहाँ किस किस के साथ गए थे, जैसे हम पूछते हैं ना कि आप फ्रेंड्स के साथ गए थे, आप अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ गए थे, कलीग के साथ गए थे, तो किसके साथ को कहते हैं विद होम। आगे वही डिड का प्रयोग करेंगे क्योंकि पास की बात पूछ रहे हैं। With whom did you visit that place, आप किसके साथ वहाँ पर आपने विजिट किया। तो मैं अपनी फैमिली के मेंबर्स के साथ वहाँ गया, तो गया तो पास्ट टेंस में वही second form, I visited with the members of my family. तो या उस प्लेस का नाम भी कह सकता है, I visited that place with the members of my family, with my colleagues, with my friends, जो आपको सूट करे। तो आप वहाँ कैसे गए, how did you go there. कैसे का मतलब आप बाय बस गए, बाय ट्रेन गए या बाय एयर गए। तो how did you go there साथ में ही फिर बोल सकते हैं बाय बस, बाय ट्रेन और एयर। तो हम वहाँ बाय एयर गए तो we went there by air. अगर आप ये कहना चाहते हैं कि मैं वहाँ बाय बस गया तो I went there by bus. तो आ, हम वहाँ ट्रेन से गए तो we went there by train. तो जो आपको सूटेबल लगे वैसा आप आंसर बनाएंगे। अब इसमें सीखने की बात क्या है कि आपको अपनी अलग से CONVERSATION बनानी है। पहले तो इसी का प्रैक्टिस करना है। आप अपने ब्रदर के साथ, मम्मा के साथ या पापा के साथ इसके प्रैक्टिस करें, फिर आप अपना CONVERSATION एक अलग बनाएं। आप अपना स्थान लिखें, जो जगह आपको अच्छी लगी, वहाँ पर आपने क्या-क्या देखा, किस किस के साथ गए, वो आप रियल इंसिडेंट लिख।